अध्यक्ष महोदय, भारत के महान कुट नितिग्य, आचार्य चानक्य ने सदियों पहले कहा था, कालाती क्रमात, काल एव फलम पिवती, जब सही समय पर सही कारिय नहीं किया जाता, तो समय ही उस कारिय की सभलता को समाप्त कर देता है। UN पर आज कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं, इन सवाल को हमने क्लाइमेट क्राइसिस में देखा है, कोवीड के दोरान देखा है, दुनिया के कई हिस्सों में चल रही प्रोक्सी वार, आतंकबाद और अभी अफगानिस्तान के संकट ने इन सवालों को और गहरा कर दिया है। कोवीड के ओरीजिन के संदर्व में और इस आप डूइंग बिजनेस रैंकिंग को लेकर वैश्विक गवरनेंस से जुड़ी संस्ताओं ने दसकों के परिशन से बनी अपनी विश्वर सिज़ता को नुक्षान पहुचाया है। यह आवशक है कि हम विएन को ग्लोबल आडर, ग्लोबल लॉंस और ग्लोबल वैल्यूज के समरक्षन के लिए निरंतर सुद्रड करें। मैं नोबल पुरस्कार विजेता गुर्देव रबिंद्रनाथ तगोर जी के शब्दों के साथ अपनी बात समार्त कर रहा हूं। शुभो कर्मपोथे, धोरो निर्भोयोगान, शौब दुर्बल सौन्योष होक अभोशान। अर्थात अपने शुभ कर्मपत पर निर्भीक होकर आगे बढ़ो, सभी दुर्बलताएं और संकाएं समापत हो। ये संदेश आज के संदर्व में सयुक्त रास के लिए जितना प्रासंगिक है, उतना ही हर जिम्मेदार देश के लिए भी उतना ही प्रासंगिक है। मुझे विश्वास है, हम सब का प्रयास विश्व में शांती और सवहार्द बढ़ाएगा। विश्व को स्वस्थ, सुरक्षित और सम्रद्य बनाएगा।